यो मैं हूँ डोल आश्रम के निकट विष्णु मंदिर में और मेरे साथ पंडी जी हैं तो पंडी जी आप अपना पर्जे दीजिए मैं रमेशन जोसी रेश्टम गुविनम उत्ष्टम गरदजम उत्ष्टम कमला कांदम तिल्लोक रामायट शिवार्चना अग्यातिति शरात जो होते हैं देवश्चनान जो होता है तो वो सब भक्तों के द्वारा या कोई सरकारी जो निदी है उनके द्वारा कमेटी के द्वारा यहां पर धर्मसाले बने हुए हैं जिनमें लोग अपने पूजापाट को आराम से कर लेते हैं और गंगा श्नान करते हैं और यहां के जो मैन पर्व हैं तो वो पर्व हैं गंगा दसरा गंगा दसरा ही यहां का मैन पर्व है तो यहां पर जैसे बैशी इत्यादी ऐसा भी क्या पंडीजी कुछ है जो बैशी नहीं है 22 दिवसी जो जागर होता है जैसे भागबत चला है पुराने समय में इतनी शुविधाय नहीं थी आर्थिक इस्तितनी अच्छी नहीं थी तो पहाड़ी भासा में जो शिव संकर भोल शिव डमरू है उनको एक माध्यम बनाते हुए संगीत की धुन में यही शिव पुराण रामयान के असनी लिला और महाभारत की गाथा का वर्णन होता है हर रोज पाठ होता है हर रोज गोदान होता है और उस हर तिस्रे बर्ष हरेले से जो कार्क्रम सुरू होता है 21 दिन यहां पर सारवजनी घवन और सारवजनी गोदान परसनल गोदान यह कार्क्रम होते हैं और नाग सुला की परक्रमय यात्रा होती है नाग सुला जहां यह भूमी नाग भगवानों की है क्योंकि जहां बिश्नु है वहां जल है और जहां बिश्नु है जहां जल है वह इसलिए इस मंदिर का नाम बिश्णु नाग मंदिर है और एक शमय वो भी था कि जब यहां हाथ में दूद रखके पूजा की शमय पूजारी जी दूद पिलाते थे नागों को अब भी यहां नाग देपता की दर्श्वरम को होते रहते हैं या तो पूजा पाठ बढ़िया मैं भी 40 साल का हूँ तो मैंने भी कई बार नाग देपता हूं के दर्शन कर लिये हैं और हमारे सेने लोगों ने तो काफी नागों को यहां देखा तो सांत एकांत वातावरण में यह ऐसी जगह है तपो भूमी है कि यहां से कोई घर हमको नहीं दिखता है जो भक्ति यहां आता है उसी के हम दर्शन कर पाते हैं तो तपश्या के लिए ध्यान के लिए इससे और अच्छी एकांत जगह कोई हो नी सकती है और रत्ति बराबर सोना रोज पिष्ण भगवान के चरण से बहता है पदमावती के नाम से ही इस नदी का आगे जो विश्तार हुआ है पनार कर्म यहां पर भी होते हैं देव सनान और अज्ञातिति श्राद की शुरुआदी करते हैं रामेर्ण है शिवार्चना भागबत है पाठ है गोदान है यज्य है चोडा कर्म है जनेव है विवा है हर कर्म जो है यहां पर होता है और जो ठाड़ी जगुनी ने वो ठाड़ी ले कि यहां जगई जांप गुरू तो जो ठाड़ी अग महत्तु छो वह हमार शिवरात्री में और जो हर तिशार बर्स हमार 2021 में 13 बाद 25 तो 25 में जो पर यहां समय वह बक्ती जागरिद हो और शूर उद्राइस समय में समापन तो जो ले अपन शर्धाल कोई ठाड़ वेर कोई बैड़ वेर कागुबर और प्रकारल ले भगते रह सकों अपन सर्दा अंशार अपन सरीर के देखते वे तो फल हमार सामनी हमों देखो कई लोगों के जो जना संतान नहीं तो उनुको संताने प्राप्ती जिरूरुड है यह हमार द्यान एक बाद से कि हमोन जन लोगों को ले जन महिलाओं के ले यह ठाड़ दी जिगाते हुए देखो तो उनुके उफल प्राप्त हुए तो शांत और एकांत वातावरण में यह मंदिर छे और जगड़ियों जब भी आप पहाड उत्तराखंड घूमने आते हैं सफाई का विशेश ख्याल कीजिए क्योंकि जब लोग बहुत से आते हैं तो यहां पर बहुत सारा कुड़ा फ्याला के जाते हैं बहुत दुखका विशेश है आप आईए स्वागत है लेकिन शफाई का जो है विशेश ध्यान आप लोग रखेंगे यह मैं उमीद करता हूं अच्छ यह दोई मंदिर हैं और जो कड़ेश जी का है हनमान जी का है मैईय पी गुफ़ा और जो हमारे पर जो भी बने हैं यह यहां पर कमेटी और प्रेमदाश बाबाजी हैं पर रहे तो उन्होंने एक आइंधर क्या और जनता जनार्जन ने गराम वासी सेदूर दूरव दराज से सब लोग ने उसमें अपना अपना तन मन्धन से युगदान दिया और अभी कमिटी के कोर्ष में भी जो आए होती है जिनेव की शादी की तो वो जमा रहती है कोई भी कादिकर्म करना है सपाई करनी है या मंदर के लिए लकड़ी बनानी है जो भी व्यास्ता के लिए वो पैसा भी जो है कमेटी देती है जैसे दो नबराती होती है उनमें जो पूजापाध होती है जो भोग लगता है जो तेल लगता है जो भी चीज होता है उसके लिए कमेटी यहां पर देती है और हर मंदिर में धूबबत्ती करने के लिए हमारे श तो उनको आयवय प्रशीत काटने का काम करते हैं और इन मंदिरों की साफ सपाई करते हैं बहुत तो नहीं हो सकता है क्योंकि एक विप्ति के लिए कोड़ा करकट साफ करना और दिन भर बंदर भी यहां है तो आधा समय तो उनके पीछे बिरत्य हो जाता है तो वो भी लगे र करते हैं दो बर्स शे मेरा ये लक्ष्ष है कि हर रोज भत्ति जले भड़ी रहें तो उसके बाद मैं मैं नहीं तो मेरे बत्चे नहीं तो कमेटी वाले आके यहां पर हर रोज बत्ति हर मंदिर में जागरित रहेगी कि हमरा अपूर्ण होगा है चलाई है आगे को भी हम तन हमारे बाबा कल्यान दाश जी दोल आश्रम वाले इसका जीवनधार नमीनी करन कर रहे हैं तो जो भी धल लग रहा है पूरा उन्होंने देने को अपना बचन दिया है जिसमें उनका कार्य चालू है तो धन्यवाद है हम धन्यवाद दिनों कल्यान दाश जो यह चेत्राक्षन और दोल आश्रम यह तो बढ़िया उन्हों जो बढ़े रहा और आप यह मंदिल को लग उन्हों गोद लिरा तो हम कृतार तच्छों यह लोग जो आपन मैं माटी लिजी खाम करने तो गुर्जी आ परकार से ब्रह्मा शिर्ष्टी के रस्ता विष्णू इस जगत के परंपिता परमेश्वर जल चर्थ थल चर्थ नप्चर हर जीव जन्तु यक्षे नाक किन्नर पशु प्राणी बंशापती हर किसी के परंपिता परमेश्वर हैं तो उनका एक प्राकितिक मंदिर प्रांद के अल्मोडा जन्पत के लंगड़ा विलोग के इस दोल ग्राम के शीर्षम है तो सबसे बड़ी चीत है कि अहो भागी शाली हम है कि हमारे जन्म ऐसी भूमियों है जहां विष्ण भगवान पालन करता परंपिता जगदिश्वर यहां विराजमान है तो सभी भक् को समस्त भारत वर्ष देव हुई का लोगों को जैसी जयसे जानकारी मिलते रहेगी तो लोग आ भी रहें बहुत प्रांतर से अन्य राज्यू से भी लोग यहां पर आ रहे हैं पूछ के आश्रम में आते हैं तो बाबा जी आश्रम से यहां भेते हैं उनको दस्तन करने और यहां आके उनको आनंद की अनुभूती होती है क्योंकि यह एकांतर जिगर में जो मंदिर है उसकी एक अलकी महिमा है